हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे decay of current in RL circuit. पिछली बार हमने ग्रोथ ऑफ करंट देखा था या राइज ऑफ करंट देखा था, आज हम डीके ऑफ करंट देखेंगे किसी भी RL circuit में। तो RL circuit में पिछली बार हमने देखा जब स्विच ऑन करते हैं हम तब करंट जो है वो फ्लो होने लग जाता है और फिर धीरे से वो बढ़ने लग जाता है, जिसकी वजह से एक फ्लक्स जो है उसकी वैल्यू, मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू भी बढ़ जाती है और फिर एक इंडक्शन ईएमएफ जो है वो इंड्यूस हो जाता है सर्किट में। तो जब ईएमएफ इंड्यूस होता है सर्किट में, उसकी वजह से वो अपोज करता है करंट के फ्लो का और फिर धीरे-धीरे करंट जो है वो बढ़ने लग जाता है, मतलब एकदम तेज़ी से नहीं बढ़ता है बल्कि वो धीरे-धीरे बढ़ने लग जाता है। अब जैसे ही हम उसी सर्किट की बात करते हैं और उसी सर्किट में अगर हम ये कंसिडर करते हैं कि ये हमारे पास सर्किट था, तो इसी सर्किट में अगर हम ये कंसिडर करते हैं कि जैसे ही हम स्विच ऑफ कर देंगे तो स्विच ऑफ करने पर वहाँ पर क्या हो जाएगा, स्विच ऑफ करने पे तो करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा, तो करंट धीरे-धीरे कम होने लग जाएगा, जिसकी वजह से फ्लक्स फिर से यहाँ पे चेंज होगा। फ्लक्स चेंज होने से ईएमएफ इंड्यूस होगा और ईएमएफ जो है वो अपोज करेगा करंट के कम होने का भी वो अपोज करेगा। तो ये कहलाता है डीके ऑफ करंट। अब इसके लिए हमको निकालना है एक एक्सप्रेशन। तो डीके के समय होता क्या है, जब भी किसी टाइम टी पे मान लेते हैं अगर करंट I flow हो रहा है तो जो rate of decay of current है वो इस टाइम पे है D I by D T, और ई एम एफ की वैल्यू आपको पता है E is equals to minus L D I by D T है। तो यहाँ पर अभी जब हमने स्विच ऑफ कर दिया तो कोई भी एक्सटर्नल ईएमएफ नहीं है सर्किट में, तो इंड्यूस ईएमएफ जो है वो potential difference V is equals to R I जो कि रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्रिएट हो रहा है उसके बराबर होगा, यानी minus L D I by D T is equals to R I. यही चीज़ ध्यान दीजिए, इसके पिछले वाले बारी में हमने क्या किया था, यहाँ पे ई भी था और अभी जब स्विच ऑफ कर दिया तो वो नहीं है, तो minus L D I by D T is equals to R I. या फिर इसी इक्वेशन को हम कैसे लिख सकते हैं, D I upon I is equals to minus R upon L D T. Integrate जब हम इसको करेंगे तो इंटीग्रेट करने पे एक कांस्टेंट आ जाएगा, यहाँ से हमने इसको इंटीग्रेट कर दिया और फिर एक कांस्टेंट ए आ जाएगा यहाँ पे। इंटीग्रेट करने से log I is equals to minus R upon L into T plus A, ये वैल्यू आपको मिल जाएगी, जहाँ पे ए जो है वो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है।
अब यहाँ पर इनिशियली शुरू शुरू में अगर आप देखें करंट जो है वो मैक्सिमम था। करंट मैक्सिमम शुरू में इसीलिए था क्योंकि अभी हम ऑफ कर रहे हैं, इसीलिए। तो आई ज़ीरो जो है is equals to E upon R, यानी कि T is equals to zero पे I is equals to था आपका आई ज़ीरो। तो लॉग आई ज़ीरो जो है इसकी वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो प्लस ए, या फिर आपको यहाँ से ए की वैल्यू मिल जाएगी A is equals to log I zero के बराबर। अब इस ए की वैल्यू को आपको सब्सटीट्यूट करना है यहाँ पर, तो यहाँ पर आप सब्सटीट्यूट करेंगे तो आपको मिल जाएगा log I is equals to minus R by L T plus A यानी लॉग आई ज़ीरो। तो लॉग आई ये हो गया आपका log I minus log I zero is equals to minus R by L into T, या log I minus I zero को हम ऐसा भी लिख सकते हैं I upon I zero is equals to minus R by L into T, और इसी को हम लिख सकते हैं I upon I zero is equals to E raise to minus R T upon L. तो I is equals to आपको मिल जाएगा I zero E raise to minus R T upon L के बराबर। अब ये जो एक्सप्रेशन है ये आपको इंस्टेंटेनियस करंट की वैल्यू देता है कब, जब डीके हो रहा है करंट का किसी ऐसे सर्किट में जिसमें कि रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस दोनों लगे हैं। अब यहाँ से आपको फिर कुछ कंक्लूजन मिलता है कि जो डीके ऑफ करंट है वो कैसा है, एक्सपोनेंशियल है। जैसा इंक्रीज या राइज ऑफ करंट होता था एक्सपोनेंशियल होता था वो, यानी कि पहले पहले वो बहुत तेज़ी से डिक्रीज़ होगा और उसके बाद वो धीरे धीरे डिक्रीज़ होगा। दूसरा जो है वो ये है कि I is equals to अगर ज़ीरो होगा, I is equals to zero तब होगा जब t is equals to infinity होगा, यानी इनफाइनाइट टाइम लगेगा डीके होने में करंट को। जैसे कि ग्रोथ में भी इनफाइनाइट टाइम लगता था, ठीक उसी तरीके से डीके में भी इनफाइनाइट टाइम लगेगा। तीसरी बात ये, जो एल बाई are है वो आपका कहलाता है टाइम कांस्टेंट, इसको हम तब भी डिस्कस कर चुके थे और इसको हम डिनोट करते हैं किससे, लैम्डा से। तो I is equals to आपके पास है I zero E raise to minus T by lambda, आप ऐसा लिख सकते हैं और आप लिख सकते हैं at t is equals to lambda, जब टी की वैल्यू जो है वो लैम्डा के बराबर होगी तो फिर आपका जो आई है is equals to I zero E raise to minus one. इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा zero point three six eight into I zero.
ये मिल जाएगा आपको zero point three six eight into I zero के बराबर। तो यहाँ पर हम कुछ इस तरीके से इसे डिफ़ाइन कर सकते हैं कि जो टाइम कांस्टेंट है किसी सर्किट में जिसमें कि इंडक्टेंस है और रेजिस्टेंस है, ये दोनों चीज़ें जिसमें लगी हुई हैं, वहाँ पे ये टाइम कांस्टेंट वो टाइम है जब करंट जो है उसकी वैल्यू कम हो जाती है। कितनी कम हो जाती है? Zero point three six eight times कम हो जाती है अपने मैक्सिमम वैल्यू से। यहाँ पर टाइम कांस्टेंट को कुछ इस तरीके से हम डिफाइन करेंगे। अब इसके बाद हम देखते हैं जो rate of decay of current है D I upon D T, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? D by D T into I zero e raise to minus R T upon L which is equals to I zero e raise to minus R T upon L, और डिफ्रेंशिएट किया तो आर अपॉन एल आ जाएगा ये, which is equals to minus R upon L into I zero e raise to minus R T upon L which is equals to minus R upon L. इसको आप आई लिख सकते हैं। यहाँ पे जो नेगेटिव साइन है आपका वो ये दिखा रहा है कि करंट जो है वो डिक्रीज हो रहा है जैसे जैसे टाइम बढ़ते जा रहा है। तो यहाँ पर जैसे जैसे जो टाइम कांस्टेंट की वैल्यू है उसकी वैल्यू ज़्यादा होगी वैसे वैसे rate of decay of current जो है वो कम होते जाएगा। या हम इसको अगर ड्रॉ करें तो फिर एक ग्राफ इसके लिए ड्रॉ कर सकते हैं जहाँ पे एक्स एक्सिस में टाइम को लें और वाई एक्सिस में लें करंट को, तो कुछ इस तरीके से आपको ये दिखेगा अलग-अलग टाइम कांस्टेंट के लिए। तो ग्रोथ और डीके, ग्रोथ में हमने कुछ ऐसा ड्रॉ किया था, तो ग्रोथ डीके दोनों को अगर दिखाना हो तो फिर एक्स एक्सिस में टाइम और वाई एक्सिस में करंट लें तो फिर आपका ये हो जाएगा ग्रोथ और ये हो जाएगा आपका डीके टाइम के साथ। अब ये जो ग्रोथ और डीके दोनों हुआ करंट का सर्किट में, ऐसे सर्किट में जिसमें रेजिस्टेंस और आपका इंडक्टेंस ये दोनों चीज़ें लगा हुआ था, तो वहाँ पर एनर्जी हमको कैलकुलेट करनी है। मान लीजिए आपको कहा जाता है कि आपको एनर्जी कैलकुलेट करनी है, तो आप एनर्जी कैसे कैलकुलेट करेंगे? सबसे पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि ये एनर्जी आई कहाँ से। जब करंट फ्लो होना शुरू होता है तो करंट के फ्लो होने से पहले ही इंडक्टिव कॉयल है आपके पास, और कॉयल के पास जो करंट है वो जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे हमने कहा ईएमएफ इंड्यूस होता है, और ये ईएमएफ जो है ये करंट के बढ़ने का अपोज करता है। किसका अपोज करता है? करंट का अपोज करता है। तो करंट का ये तो अपोज करता है, लेकिन सर्किट में तो करंट बना हुआ है, उसके लिए जो बैटरी लगी हुई है उसको कुछ एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ता है।
और वो जो एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ता है बैटरी को किसके अगेंस्ट में, इस इंड्यूस ईएमएफ के अगेंस्ट में एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ता है, क्योंकि ये तो अपोज कर रहा है ना, करंट को बढ़ने नहीं दे रहा है, तो इसीलिए एक्स्ट्रा वर्क कौन करता है, बैटरी एक्स्ट्रा वर्क करता है। ये जो वर्क है ये स्टोर हो जाता है कहाँ पर जा कर के ये स्टोर हो जाता है, कॉयल में मैग्नेटिक एनर्जी के फॉर्म पे। और इसके साथ ही जो फ्लो ऑफ करंट है, रेजिस्टेंस, ये कॉयल के पास की हमने बात की, कॉयल के पास के करंट की हमने बात की, रेजिस्टेंस के पास जो करंट फ्लो हो रहा है उसकी बात करें तो वहाँ पर भी कुछ हीट डेवलप हो जाता है। और जो रेट ऑफ टोटल एनर्जी है जो कि बैटरी दे रही है वो बराबर हो जाएगी heat energy plus magnetic energy के, ये हीट एनर्जी और मैग्नेटिक एनर्जी के बराबर हो जाएगी। तो इस तरीके से ये दोनों स्टोर हो जाते हैं। अब डीके जब होता है करंट का, तब टोटल एनर्जी जो है, मैग्नेटिक एनर्जी जो स्टोर हुई है वो ट्रांसफॉर्म हो जाती है हीट एनर्जी में। तो ग्रोथ के समय जो रेट ऑफ एनर्जी है, जो कि बैटरी जो है, बैटरी से जो इम्पार्ट हो रहा है रेट ऑफ एनर्जी, जो बैटरी, हमने कहा कि बैटरी ने वर्क करना है, एक्स्ट्रा वर्क बैटरी कर रहा है, तो उसको हम D E by D T या डी एप्सिलॉन से डिनोट कर सकते हैं, is equals to E I which is equals to E into I zero one minus E raise to minus R T upon L, which is equals to, इसको आप आगे और सॉल्व करोगे तो E square upon R one minus E raise to minus R T upon L, क्योंकि आई ज़ीरो जो है वो है आपके पास माइनस ई अपॉन are के बराबर। D epsilon by D T इसीलिए लिखा हमने एनर्जी को शो करने के लिए, हमारे पास ऑलरेडी ई था इसीलिए ये दोनों में डिफ्रेंशिएट करने के लिए। तो E I, I is equals to आपने निकाली थी value I zero one minus E raise to minus R T upon L, तो यहाँ पर ये बन गया आपका E square upon R one minus E raise to minus R T upon L which is equals to, क्योंकि यहाँ पर आई ज़ीरो जो है वो आपके पास है किसके बराबर, ई अपॉन are के बराबर है। तो यहाँ पर आगे बढ़े हम, अब हमको कैलकुलेट करनी है दो दो एनर्जी की। तो दो दो एनर्जी को जब हम कैलकुलेट करेंगे तो फिर उसके लिए रेट ऑफ एनर्जी जो रेजिस्टेंस के पास डेवलप हुई, वो d H upon d T which is equals to लिख सकते हैं हम I square R which is equals to I zero square one minus e raise to minus R T upon L का whole square into R. So this is equals to E square upon R one minus e raise to minus R T upon L का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे रेट ऑफ मैग्नेटिक एनर्जी अगर हम निकालेंगे, ये हीट एनर्जी हो गया आपका, rate of magnetic energy B से डिनोट कर रहे हैं, बी एनर्जी हम कह रहे हैं इसको। तो ये d U upon d T ये भी पहले कैलकुलेट कर चुके हैं हम, d by d T half L I square which is equals to इसे L I D I by d T ऐसा लिख सकते हैं। So this is equals to L I zero one minus e raise to minus R T upon L into E upon L E raise to minus R T upon L which is equals to E square upon R E raise to minus R T upon L into one minus e raise to minus R T upon L. तो ये दोनों जो इक्वेशन हमको मिले D H by D T और D U by D T, ये दोनों से क्लियर है कि d epsilon by d T is equals to d H by D T plus d U by D T. तो जो भी बैटरी ने बैट एनर्जी दिया है वो एनर्जी हीट एनर्जी जो कि रेजिस्टेंस के पास मिली थी और जो एनर्जी कॉयल के पास मिली थी मैग्नेटिक एनर्जी उसके सम के बराबर होगी। डीके ऑफ करंट के समय क्या होगा, डीके के समय d H by D T is equals to हो जाएगा आई स्क्वायर are. तो टोटल जो हीट एनर्जी होगी जो कि time t is equals to infinity में डेवलप हुई होगी उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, H is equals to zero to infinity I square R D T which is equals to zero to infinity I की जगह I zero e raise to minus R T upon L का whole square R D T which is equals to I zero square R integration 0 to infinity e raised to minus 2RT upon L into dt. इसको आप आगे सॉल्व करेंगे तो this is equals to I zero square R e raise to minus two R T upon L upon minus two R upon L और लिमिट लगाएंगे ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक का, तो फिर सॉल्व करने पे हमको ये आगे मिलेगा this is equals to minus half L I zero square E raised to minus infinity minus e raised to minus 0 which is equals to minus half L I zero square 0 minus 1 which is equals to half L I zero square के बराबर। तो इस तरीके से डीके ऑफ़ करंट भी निकाल सकते हैं हम। डीके ऑफ़ करंट के समय जो हीट एनर्जी डेवलप हुई उसकी वैल्यू भी हम निकाल सकते हैं। तो ऐसे हम टोटल एनर्जी निकाल सकते हैं। ध्यान में सिर्फ हमको एक्सप्रेशंस को रखना है। जब राइज के समय की बात आई थी तो वहाँ पर ई नहीं था, जब डीके ऑफ करंट की बात आई थी तब वहाँ पर हमको राइज के समय की जब बात आई थी तब ई था वहाँ पे, क्योंकि स्विच ऑन कर रहे थे हम, और जब डीके ऑफ करंट की बात आई थी तब वहाँ पर ई नहीं था क्योंकि हम स्विच ऑफ कर रहे थे, इसीलिए। तो आज के लिए इतना ही। इसमें कोई भी डाउट हो तो फिर आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.